वेल्कम टू के कीने जंदे घर में इन पौदों को लगाने से आते हैं सुख और सम्रित्थी आज ही लगाएं जिन्देगी सबर सरेगे जीने दोस्तों हमने तो देखा ही है हमारे जीवन में कई तरह के दुख सुख कर दिन आता है मगर हम सब यह नहीं सांतें यह सब कुछ कैसे हो साता है हमारे घर की अंदर कुछ वास्तु दोश्या कोई नरत पात्मक देने वाली चीत रिया फिर कोई अन्मी चीजे जो वस्तों के मताविक ना हो तो यह हमारे जेवन में परिशानी दे सकता है तो दोस्तो आज हम कुछ पौधों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कापी जिंदगी सबस जादेगी तो आईए जानते हैं वो कौन से पौधे हैं केले का पौधा अगर आपकी शादी में किसी भी तरह की उकावट आ रही है या फिर आपने घर में सुक सांती को बरकार रखना चाते हैं तो अपने घर में चट की पीछी भाग के एक केले का पौधा लगा सकते हैं इसी के साथ आपको इचित फलकी ताप्ती करने के लिए रोजाना इस केले के पौधे की पौधा भी करनी होगी जी हैं दोस्तों तुलसी का पौधा इस बात को तो आप सांते ही होंगी कि तुलसी का पौधा काफी पवित्र होता है इससे औशदी गुन से आप अपने घर से नाकारक्न कुर्जा को समयब्ट कर सकती है आप नोजाना तुलसी के इस पौधे से कर दीपक जला कर सुक्र ग्रहन को सांद कर सकते हैं अब आए अनार का पॉधा अगला का पॉधा अगर घर में अनार का पॉधा लगा हो तो इसमें नाकारात्मक प्रभावश्त और तंद्रमंदर की समस्या दूर हो जाती है इतना ही नहीं कि फूल को शहत ने डुबा कर हर स्वामार को भगवान से की प्राप्ति अप्टित करने से कई कस्ट दूर हो साते हैं